दोस्तों क्या होगा अगर हम 2020 में बने ताले और सन 1950 में बने ताले को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रख देंगे ये तो हम सभी जानते कि हाइड्रोलिक प्रेस कितना ज़्यादा पावर्फुल होता है ये पलफर में किसी भी चीज का कचुमबर बना देता है और आपने ये वाली कावत तो सुनी होगी कि Old is Gold लेकिन नए और फुराने वाले ताले में से कौन ज़्यादा पावर्फुल है और कौन ज़्यादा धर हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे टिक पाएगा चलिए देखते हैं तो दोस्तों इसने तो साथ टन का वजन सेंड कर लिया जो कि अपने आप में काफी जादा होता है तो चलिए अप सन 1950 में बने ताले को हाइड्रोलिक प्रेस की नीचे रख कर देखते हैं लेकिन उसने पहले सच्चे भारती वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में वंदे मातरम जरूर लिख देना और दोस्तों सन 1950 में बने ताले ने तो 20 टन तक का वजन सेंड कर लिया सही में किसीने सची का है ओल्ड इस गोल्ड